जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, वैशाख पूर्णिमा के दिन अपनी राशि के अनुसार विशेष उपाय करने से भाग्य का भरपूर साथ आपको मिलेगा और जीवन में सफलता ही सफलता आपको मिलेगी। तो मित्रों, आज आपको हम बताएंगे वैशाख पूर्णिमा के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या विशेष उपाय करना चाहिए जिससे कि आपका भाग्योदय हो और कार्य क्षेत्र में आपको अपार सफलता की प्राप्ति हो। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो वैशाख पूर्णिमा शुक्ल पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा या पीपल पूर्णिमा भी कहा जाता है। इस बार यह पूर्णिमा दिनांक 16 मई 2022 सोमवार के दिन रहेगी। इसी दिन भगवान बुद्ध की जयंती और निर्वाण दिवस भी बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। बुद्ध पूर्णिमा न सिर्फ भारत में बल्कि दुनिया के कई अन्य देशों में भी पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाई जाती है। वैशाख मास की पूर्णिमा बहुत ही खास होती है। इस साल 15 मई दिन रविवार को व्रत की पूर्णिमा रहेगी, यानी इस दिन व्रत करना उत्तम माना जाता है। वहीं दूसरे दिन 16 मई दिन सोमवार को स्नान दान की पूर्णिमा रहेगी। तो धर्म ग्रंथों के अनुसार इस दिन स्नान दान करने से अत्यंत शुभ फलों की प्राप्ति होती है, भाग्योदय होता है। और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार वैशाख मास की पूर्णिमा पर यदि आप अपनी राशि के अनुसार दान करेंगे तो अत्यधिक शुभ फलों की प्राप्ति होगी। तो आइए अब हम जानते हैं कि इस दिन आपको अपनी राशि के अनुसार किन किन वस्तुओं का दान करना चाहिए, क्या उपाय करना चाहिए जिससे कि आपकी मनोकामनाएं शीघ्र पूर्ण हों। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मेष राशि के लोग वैशाख पूर्णिमा के दिन प्यासे लोगों के लिए पानी पीने की व्यवस्था करें, जैसे कि प्याऊ लगवाएं या किसी स्थान पर मटकों में पानी भर करके रखें। इससे आपको अनंत गुणा फलों की प्राप्ति होगी, भाग्य का भरपूर साथ आपको मिलेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि के जो लोग हैं इस दिन जरूरतमंद लोगों को चप्पल, जूते, छाता आदि का दान करें। इससे आपको अत्यंत शुभ फलों की प्राप्ति होगी, भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार विशेष उपाय इस प्रकार से है। धर्म ग्रंथों के अनुसार वैशाख पूर्णिमा पर मिथुन राशि के लोग ऋतुफल जैसे कि आम, तरबूज, खरबूजा आदि का दान करें। इससे आपको अत्यंत शुभ फलों की प्राप्ति होगी और भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार वैशाख पूर्णिमा पर कर्क राशि के लोग राहगीरों को छतरी आदि का दान करें, यानी छाया की व्यवस्था करें। धर्म ग्रंथों के अनुसार वैशाख मास में छाया प्रदान करने वाली चीजों का दान करने से भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा बनी रहती है और भाग्य का साथ मिलता है। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार सिंह राशि के लोग गरीब लोगों को सत्तू आदि का दान करें। इसके अलावा संभव हो तो साबुत अनाज का दान इस दिन आप कर सकते हैं। इससे आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा। अगली राशि है कन्या।
कन्या राशि वालों के अनुसार कन्या राशि के लोग अनाथ आश्रम या बाल आश्रम में ठंडक पहुंचाने वाली चीज़ों की जैसे कि पंखा, कूलर के अलावा अनाज का दान आप कर सकते हैं। इससे आपको अत्यधिक शुभ फलों की प्राप्ति होगी, भाग्य का साथ आपको मिलेगा, आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार धर्म ग्रंथों के अनुसार तुला राशि के लोगों को वैशाख पूर्णिमा पर छाया देने वाले पेड़ लगाना चाहिए। इससे आपको अत्यंत शुभ फलों की प्राप्ति होगी, भाग्य का साथ मिलेगा, कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता आपको मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार वैशाख पूर्णिमा पर वृश्चिक राशि के जो लोग हैं मटके के ऊपर तरबूज या खरबूज रख करके ब्राह्मण को दान करें। ऐसा करना आपके लिए अत्यंत शुभ फलकारी रहेगा, आपको भाग्य का साथ मिलेगा, कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता आपको मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वाले लोगों के अनुसार धनु राशि के लोग मंदिर के बाहर श्रद्धालुओं के लिए ठंडे पानी की व्यवस्था करें। धर्म ग्रंथों के अनुसार इससे आपके जीवन में शीतलता हमेशा बनी रहेगी और भाग्य का साथ आपको मिलेगा, कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता आप प्राप्त करेंगे। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार वैशाख पूर्णिमा पर मकर राशि के लोग पशु पक्षियों के लिए पानी का इंतजाम करें। धर्म ग्रंथों के अनुसार इससे त्रिदेव प्रसन्न होकर के आपकी सभी मनोकामना पूर्ण करेंगे और भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार कुंभ राशि के लोग वैशाख पूर्णिमा की शुभ तिथि पर जरूरतमंद लोगों को सूती वस्त्रों का दान करें। तो मान्यता ऐसी है कि इससे शनि देवता प्रसन्न होकर के बहुत ही शुभ फल प्रदान करते हैं और मनोकामनाएं पूर्ण कर देते हैं। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार मीन राशि के जो लोग हैं तीर्थ यात्रियों के लिए भोजन व पानी का प्रबंध करें। इससे आपको अत्यधिक शुभ फलों की प्राप्ति होगी, भाग्य का साथ आपको मिलेगा, कार्य क्षेत्र में आप अच्छी सफलता प्राप्त करेंगे। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।